स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube चैनल फिल्मों की दुनिया में। पिछली वीडियो में हमने फर्जी वेब सीरीज की कुछ एपिसोड एक्सप्लेन किए थे। आज उसके आगे के एपिसोड एक्सप्लेन करने वाले हैं। अगर आपने पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पहले उसे देख लें। तो शुरू करते हैं। इसकी शुरुआत में दिखाते हैं सनी और फिरोज विदेश में मंसूर के अड्डे पर जाते हैं। यहाँ नकली नोट प्रिंट्स करने की बड़ी बड़ी मशीनें लगी होती हैं। वो दोनों वहाँ जाकर नकली नोट छापने लग जाते हैं और मंसूर यहाँ उनसे बहुत खुश होता है। यहाँ मंसूर उन दोनों को बिलाल और जीतू काका से मिलवाता है। सनी और मंसूर यहाँ उनके लिए बहुत पैसा छापते हैं। यहाँ एपिसोड पाँच शुरू होता है, जिसका नाम सेकंड ओल्डेस्ट प्रोफेशन होता है। यहाँ दिखाते हैं माइकल अपने डाइवोर्स के लिए एक वकील से बात कर रहा होता है। माइकल को उसके खबरी से बिलाल की इंफॉर्मेशन मिलती है कि वह बांग्लादेश में है। वह उसको पकड़ने का प्लान बनाते हैं। सनी और फिरोज जब घर लौटते हैं तो उसके चाचा उनसे काम के बारे में पूछते हैं तो सनी उन्हें कुछ नहीं बताता है। यहाँ उसके चाचा कहते हैं कि उसके नानू के डॉक्टर उससे मिलने को बोल रहे हैं। जब वह दोनों वहाँ जाते हैं तो वह बताती है कि दिल्ली के सर्जन ने खुद उन्हें फ़ोन करके ये सर्जरी करने को कहा है। तभी मंसूर सनी को कॉल करता है और यहाँ पता चलता है कि ये सब मंसूर ने करवाया है। इसके बाद माइकल बांग्लादेश में बिलाल को पकड़ने का ऑपरेशन की परमिशन मिनिस्टर से माँगता है, पर वह मना कर देता है। तो वह इसकी बात अपने दोस्त तिवारी से करता है। सनी अपने नानू को हॉस्पिटल में एडमिट करवाता है और माइकल की पूरी टीम बांग्लादेश पहुँच जाती है। वह वहाँ के आर्मी ऑफिसर्स के साथ ऑपरेशन करते हैं और किसी तरह बिलाल को पकड़ लेते हैं। इसके बाद दिखाते हैं कि सायरा मंसूर से मिलती है और यहाँ पता चलता है कि मंसूर भी किसी के लिए काम करता है और उसके ऊपर भी कुछ लोग हैं। माइकल बिलाल को एक घर में छुपा कर रखता है। यहाँ माइकल बिलाल से मंसूर के बारे में पूछता है और कुछ इन्फॉर्मेशन उससे निकलवा लेता है। यहाँ उसके पास से कुछ नोट मिलते हैं जो बिल्कुल असली की तरह लगते हैं। वहीं हॉस्पिटल में दिखाते हैं कि मंसूर सनी के नानू से मिलने आता है और सनी से बात करता है और उसको बताता है कि बिलाल पकड़ा गया है और ये सब एंटी काउंटरफीटिंग सेल ने किया है और उसको इसके बारे में पता करना पड़ेगा। इसके बाद उनके चाचू सनी और फिरोज को मंसूर से दूर रहने के लिए बोलते हैं तो इसको लेकर उनमें और सनी में बहस हो जाती है और फिरोज इस बात को लेकर सनी को डांटता है। इसके बाद दिखाते हैं बिलाल हॉस्पिटल में होता है क्योंकि माइकल ने उसको गोली मारी थी। यहाँ माइकल उसको डराकर उससे मंसूर के बारे में पूछता है। इसके बाद दिखाते हैं सनी एक कैफ़े में मेघा से मिलता है और उनमें दोस्ती हो जाती है। मेघा उसको बोलती है कि उसे नए घर की ज़रूरत है तो सनी उसे दिलवाने को कहता है।
बिलाल माइकल को बताता है कि आर्टिस्ट मंसूर की गैंग में नया नया शामिल हुआ है और अभी मंसूर उससे मिलने इंडिया भी आया था। अगले दिन मेघा सनी के साथ नया घर देखने जाती है तो सनी मेघा का फ़ोन लेकर एक डिटेक्टर उसके फ़ोन में इंस्टॉल कर देता है ताकि उसके फ़ोन की सारी जानकारी सनी के फ़ोन में आ सके और यहाँ से वो उसके फ़ोन के मैसेज देखने लगता है और यहाँ एपिसोड पाँच खत्म हो जाता है। इसके बाद दिखाते हैं कि सनी और मंसूर की पंद्रह परसेंट पर डील होती है कि पूरा पैसा मार्केट में उतारने के बाद सनी को पंद्रह परसेंट हिस्सा मिलेगा। यहाँ एपिसोड छः शुरू होता है, जिसका नाम कैट एंड माउस होता है और दिखाते हैं कि बिलाल को अपने खबरी से पता चलता है कि देश में बारह हज़ार करोड़ की नकली करेंसी आने वाली है। माइकल और उसकी टीम इसे रोकने का प्लान बनाती है। बिलाल उनके सारे रूट के बारे में बताता है कि वो कहां-कहां से आ सकते हैं। यहाँ सनी और बिलाल जिस रूट का प्लान बनाते हैं, वहाँ का माइकल की टीम को पता चल जाता है। तो सनी मंसूर से कहता है कि उनके बीच में कोई खबरी है। इसके बाद दिखाते हैं कि देश में अलग अलग जगह से नकली नोट मिल रहे हैं। असल में यह सब मंसूर और सनी का प्लान होता है ताकि वह माइकल को उलझा सके। सनी और फिरोज ओमान जाते हैं और शिप में बारह हज़ार करोड़ रुपए लेकर देश में आते हैं। आते वक्त उन्हें पता चलता है कि जहां उन लोगों को पहुंचना था, वहां पुलिस की चेकिंग हो रही है। तो वो पैसों के कंटेनर समुद्र में फेंक कर नाव से चले जाते हैं और किनारे पर खाली शिप पहुंचता है। इस तरह वो पुलिस की चेकिंग से बच जाते हैं। एक अनजान शिप जब किनारे पर पहुंचता है तो ये खबर सभी न्यूज़ चैनल में फैल जाती है। उसी रात सनी एक अलग शिप ले जाकर वो सारा पैसा उसमें लोड करके उसके ठिकाने पर पहुंचा देता है और यहाँ एपिसोड छः खत्म होता है। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करें और आगे के एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।